मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि ED kya hai, प्रवर्तन निदेशालय क्या है, क्योंकि इस समय पूरे देश में अगर किसी एजेंसी की चर्चा होती है तो ईडी का बहुत जोर तरीके से हो रहा है। क्योंकि पहले चर्चा सीबीआई का होता था, सीबीआई ने एफआईआर दर्ज कर लिया, सीबीआई ने यहाँ जांच प्रारंभ कर दिया। पहले सीबीआई के नाम पे जितने भी आ, मंत्री होते थे, नौकरशाह होते थे, बहुत डरते थे। लेकिन वर्तमान में ईडी से सब लोग बहुत भयभीत रह रहे हैं, चाहे दिल्ली के मंत्री हों, पश्चिम बंगाल के मंत्री हों, चाहे कहीं पर भी हो, जहाँ भी नौकरशाह हो, जहाँ भी देखिए ईडी के छापे पड़ रहे हैं, करोड़ों रुपया मिल रहा है, कैश मिल रहा है, नोट गिनने के लिए मशीनें मंगानी पड़ रही है। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि ED kya hai, यह कैसे काम करती है, किन अधिनियम के तहत यह कार्रवाई करती है और क्या-क्या पावर शक्ति इस ईडी को दिया गया है। इस सब विषय को हम इस वीडियो में विस्तार से समझेंगे और जानेंगे। तो चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। जो ईडी है, सबसे पहले जान लेते हैं कि ईडी का पूरा नाम क्या होता है, इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं। जो ईडी होता है ये शॉर्ट फॉर्म होता है, इसका हिंदी नाम प्रवर्तन निदेशालय होता है, डायरेक्टोरेट ऑफ इन्फोर्समेंट इसका इंग्लिश में नाम होता है, इसलिए इसे शॉर्ट में ईडी बोला जाता है। इसके बाद ईडी जो है वो वित्त मंत्रालय, भारत सरकार के वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग, जो वित्त मंत्रालय है उसके भी एक राजस्व विभाग होता है, उसके अधीन एक विशेष वित्तीय जांच एजेंसी है और गुप्त एजेंसी भी इसे कहा जाता है ईडी को। इसके बाद जान लेते हैं कि इसका मुख्यालय कहाँ है। जो ईडी का मुख्यालय है वो नई दिल्ली में स्थित है। इसके अन्य भी मुख्यालय हैं, कार्यालय है, जैसे कोलकाता, दिल्ली में ही, मुंबई, गुवाहाटी, पटना, लखनऊ, चेन्नई, बंगलुरु, कोची आदि अन्य अन्य जगहों पर भी इसके कुछ उप कार्यालय, कार्यालय आदि स्थित हैं ईडी के। इसके बाद जान लेते हैं कि ईडी की स्थापना कब हुई थी। जो ईडी की स्थापना हुई थी एक मई उन्नीस सौ छप्पन को इसका हुआ था, लेकिन पहले इसका जो नाम था वो प्रवर्तन निदेशालय नहीं था, लेकिन उन्नीस सौ सत्तावन में इसका नाम रखा गया प्रवर्तन निदेशालय, यानी ईडी जिसे कहा जाता है। इसके बाद जान लेते हैं कि इसमें कौन-कौन से लोग काम करते हैं। बहुत सारे छात्रों के मन में भी यह प्रश्न आता है कि इसमें नियुक्ति कैसे होती है, इसका अधिकारी हम कैसे बन सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इंडियन पुलिस सेवा में, इंडियन प्रशासनिक सेवा में, भारतीय राजस्व सेवा में भर्ती होना होगा। जो I S I P S लोग बनते हैं वहीं इसमें अधिकारी बनते हैं। अलग से ईडी के लिए कोई भर्ती प्रक्रिया भारत में आयोजित नहीं किया जाता है, कोई लिखित परीक्षा नहीं होता है, वहीं लोग इसमें अधिकारी नियुक्त होते हैं जो या तो आईपीएस होते हैं, आईएएस होते हैं या भारतीय राजस्व सेवा के अधिकारी होते हैं। और इसका जो प्रमुख होता है ईडी का, वो इन्हीं में से प्रमुख होता है, ईडी को बनाया जाता है। इसके बाद जान लेते हैं कि ईडी जो होती है वो कौन-कौन से अधिनियम के तहत काम करती है। बहुत से बार आपने सुना होगा कि ईडी ने पीएमएलए के तहत कार्रवाई की, ईडी ने फेमा के तहत संपत्ति जब्त की। ये सब क्या है, कौन से अधिनियम है और कब बना। देखिए जो अधिनियम है, ईडी दो अधिनियम के तहत कार्रवाई करती है भारत में। जो पहला है prevention of money laundering act दो हज़ार दो, जिसे पीएमएलए कहा जाता है, इसके बाद जो सेकेंड है वह है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999, जिसे फेमा कहा जाता है। तो आप समझ चुके होंगे कि दो अधिनियम है जिसके तहत ईडी कार्य करती है, पीएमएलए और फेमा, ये शॉर्ट नेम है और पूरा नाम यह है। एक 2002 में बना और एक 1999 में काम कर रहा है। इसके बाद है कि ईडी के क्या अधिकार हैं, ईडी के क्या कार्य हैं, ईडी क्या क्या करती है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि ईडी के अधिकार। ईडी जो इन अधिनियम जो कानून है इसके तहत जब कोई इसकी अवहेलना करता है, गैर कानूनी काम करता है, तो ईडी इस विषय की जांच कर सकती है, उस व्यक्ति को गिरफ्तार कर सकती है और गिरफ्तार करने का अधिकार ईडी को दिया गया है। और वित्तीय रूप से देश में गैर कानूनी कार्य किया जा रहा हो और विदेशी संपत्ति हो, जांच, मुकदमा, सजा, जो ईडी होता है एक सिविल कोर्ट की उससे शक्ति प्राप्त होती है, किसी को गिरफ्तार करना, उसे सज़ा सुनाना, मामले की जांच करना, निरीक्षण करना, ये सब ईडी के काम है। बहुत सारे आपने सुना होगा कि ईडी ने संपत्ति जब्त कर दी, ईडी ने विदेशों में जो आप धन कमाए हैं, जो संपत्ति खरीदे हैं, उस पर भी कार्रवाई कर सकती है और जो फॉरेन एक्सचेंज होते हैं उस पर भी कार्रवाई करती है। तो मुख्य रूप से जो ईडी है वो संपत्ति का अगर गड़बड़ी कोई करता है संपत्ति का लेन देन में, तो जाके यह ईडी उस पर कार्रवाई करती है, उसे गिरफ्तार कर सकती है, उसको सज़ा दे सकती है। ईडी का जो कोर्ट होता है उसे सज़ा भी दे सकता है। इस तरीके से आप गैर कानूनी काम करेंगे पैसे के लेन देन से वित्तीय रूप से, तो जाहिर सी बात है कि ईडी उस पर कार्रवाई करेगी। और अभी बंगाल में पार्थ जो चटर्जी हैं, उनकी एक सहयोगी के यहाँ से 22 करोड़ कैश मिला था, जो नोटों का पूरा भंडार लगा था, गिनने वाली मशीन बुलाई गई। दिल्ली के सत्येंद्र जैन जो मंत्री हैं वो भी ईडी के गिरफ्त में हैं और महाराष्ट्र के कई मंत्री ईडी के गिरफ्त में हैं। तो इस तरीके से आप समझ चुके हैं कि ईडी से इस समय बहुत बड़े-बड़े जो राजनेता हैं वो भी घबरा रहे हैं, क्योंकि पहले जो सीबीआई होती थी उसको बंद पिंजड़े का एक तोता कहा जाता था। तो इस तरीके से काफ़ी बदनामी हुआ करती थी सीबीआई का। लेकिन इस समय वर्तमान में अगर कोई एजेंसी है जो इस समय पूरे देश में चर्चा का विषय बना हुआ है तो वो ईडी ही है। ईडी के तहत ही कार्रवाई हो रही है और जितने भी पैसा कमाकर, चाहे नौकरशाह हो, आईएएस हो, आईपीएस हो, चाहे कोई मंत्री ही क्यों ना हो, सब इसके गिरफ्त में आ रहे हैं, सब पकड़े जा रहे हैं, सबके पास पैसा मिल रहा है। और ये दो अधिनियम के तहत ही काम करती है, prevention of money laundering act और फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट। ये दो बहुत बड़े अधिनियम हैं और इसको काफ़ी विस्तृत रूप से पढ़ने के बाद ही सामान्य जानकारी हो पाती है। लेकिन सामान्य सी जानकारी यही है कि अगर इस प्रकार का कोई आप लेन देन करते हैं, गड़बड़ी वित्तीय में, विदेशों में संपत्ति खरीदते हैं बिना बताए और पैसे का इधर से उधर करते हैं, विदेशी एक्सचेंज करते हैं, तो इस प्रकार के मामले में ईडी आपको गिरफ्तार करेगी, पूछताछ करेगी और इन पैसों से कमाया हुआ आपका जो धन रहता है, संपत्ति रहता है, उसको जब्त कर लिया जाएगा। अगर सही जानकारी आप नहीं बताते हैं कि आपका आय का स्रोत कहाँ से आया है, इतना सारा पैसा आपने कहाँ से इकट्ठा किया है, आपका इनकम कैसे हुआ, इन सब विषयों का अगर आप सही जानकारी नहीं दे सकते हैं तो ये दो अधिनियम के तहत आप दोषी पाएंगे और ईडी कार्रवाई कर सकती है। तो आप समझ चुके हैं कि ED kya hai और ये कैसे देश में काम करती है।